नमस्कार, Jasbir Creations चैनल पे आप सब बहनों का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम इस दो कलर से चार और पाँच नंबर जिनको जूता आता है उनके लिए सॉक्स बनाने जा रहे हैं। बहुत ही सुंदर आसान सॉक्स है, इसको बिगनर भी बना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, इसको बनाना हम स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमने दस नंबर पे एटी फंदे डाले हैं। एटी फंदे डालकर आप इसको बना सकते हैं, क्योंकि ये चार और पाँच नंबर वालों के लिए है और बहुत ही आसान है। और हमने बिल्कुल सिंपल फंदे डाले हैं। तो एटी फंदे डालने के बाद हम उल्टा उल्टा बुनेंगे ऐसे, पूरी सिलाई उल्टी बनाएंगे। ये रॉन्ग साइड है, ये राइट साइड है, तो राइट साइड से भी उल्टी ही बनाएंगे। तो हम उल्टी उल्टी सिलाइयां बनाते हुए आठ सिलाइयां बनाएंगे। आठ सिलाई के बाद हम डिजाइन स्टार्ट करेंगे। तो पहले हम जे फर्स्ट वाली सिलाई बना लें, फिर सेकंड वाली बनाते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। ये देखिए फ्रेंड, हमने ना एक पूरी सिलाई बना ली है उल्टी। अब हमने सीधी साइड है जी, है ना, इसमें भी हम उल्टी उल्टा ही बुनेंगे ऐसे। तो हम उल्टी उल्टी सिलाई जब बुनेंगे तो एक लाइन बन जाएगी जहां पे जो हम आपको दिखाने वाले हैं। ये देखिए, ऐसी जो लाइन बनती है ना, ऐसी लाइन हमने चार बनानी है। तो हमारी फर्स्ट सिलाई, सेकंड सिलाई, दो सिलाई होगी। अब दो के बाद हमने चार और सिलाइयां ऐसी बनानी है, ये सेकंड है। तो third, fourth, fifth, six, seventh, eighth, तो हम चार ऐसी लाइनें बनाएंगे। उसके बाद हम डिजाइन को स्टार्ट करेंगे। तो पहले हम चार लाइनें बना लेते हैं राजे। ये देखिए फ्रेंड, हमने एक, दो, तीन, चार, चार लाइनें बना ली हैं। अब हमने इसमें डिजाइन डालना है। तो हम क्या करेंगे, एक फंदा सिंपल उतार उतारा एक, दो, तीन, तीन फंदे हमने उल्टे बनाए, थ्रेड पीछे किया, एक फंदा हमने सीधा बनाया, थ्रेड अपनी तरफ, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। तो सात फंदे हमने उल्टे बनाए बीच में, एक फंदा सीधा, थ्रेड अपनी तरफ, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, सात फंदे उल्टे बनाए, थ्रेड पीछे किया, एक फंदा सिंपल सीधा बुना। ये हमने डिजाइन स्टार्ट कर दिया है। हमने तीन फंदे उल्टे बुने, एक, दो, तीन, एक सीधा बुनने के बाद दो, चार, छः, सात, सात फंदे हमने उल्टे बुने, एक फंदा सीधा बुना, दो, चार, छः, सात फिर उल्टे बुने, एक सीधा बुना। तो ऐसे हमने पूरी सिलाई बनानी है। ये देखिए फ्रेंड, हम लास्ट में आ गए हैं, एक सीधा बुना और दो, चार, छः, सात फंदे हमने उल्टे बुने, फिर एक फंदा सीधा बुना, थ्रेड अपनी तरफ किया, चार फंदे बचते हैं एटी में से, वो हमने चार फंदे उल्टे बुन दिए, क्योंकि जब इस, इस साइड को इस साइड की सिलाई करेंगे दोनों की आपस में, तो एक सीधा जे है, एक सीधा जे है, बीच में सात फंदे उल्टे आते हैं, तो बराबर आएगा। अब जो हमारी उल्टी साइड है उसको हम पूरा उल्टा ही बुनेंगे, क्योंकि ये उल्टी साइड है तो उल्टी सिलाई बुनेंगे, इसमें हम कुछ नहीं करेंगे, तो हम पूरी उल्टी बुनेंगे। <clears throat> ये देखिए फ्रेंड, हमने उल्टी सिलाई भी बना ली है। अब हम फिर सीधी सिलाई में आ गए हैं। तो हमने क्या करना है, तीन फंदे जो पहले हमारे उल्टे हैं वो उल्टे ही बुनने हैं, बुन लिए। अब थ्रेड पीछे करेंगे। अब जो हमने सीधा फंदा बुना था ना सिंपल, अब सिंपल नहीं बुनना है, ऐसे सिंपल नहीं बुनना है, नीचे से बुनना है एक पीस, एक सिलाई नीचे से, कहाँ से, जहां से, ऐसे, तो नीचे से सिंपल फंदा बुनेंगे। फिर हम सात फंदे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और सात, सात फंदे बीच वाले उल्टे बुनेंगे। इस फंदे को फिर नीचे से मतलब बुनेंगे ऐसे, ठीक है। फिर सात फंदे उल्टे, तीन, चार, पाँच, छ, सात। सात फंदे उल्टे बुनने के बाद फिर इसको नीचे से ऐसे बुने, ऐसे। तो ऐसे ही हमने बुनते जाना है। उल्टी सिलाई पूरी प्लेन बनानी है, सीधी पे इस लाइन को बरकरार रखना है। और हम जैसे चार सिलाई नीचे बुनी है तो हम आगे अच्छे से और सिलाइयाँ बुनेंगे। तो हम इसकी बारह सिलाइयाँ और बुनेंगे, ठीक है। जहां से छोड़ के बारह लाइनें, एक दो, बारह लाइनें और बुनेंगे, फिर आपको दिखाएंगे और दूसरा कलर भी। ये देखिए फ्रेंड, हमने चार लाइनें उल्टी उल्टी बुनी थी। उसके बाद हमने ये स्टार्ट जो किया था, इसकी हमने दो, चार, छः, सात, आठ, आठ लाइनें बना ली हैं। अब हमने दूसरा कलर लगाना है। तो टोटल हमारी लाइनें हैं दो, चार, छः, आठ, दस, बारह। बारह लाइनों के बाद क्योंकि हम उल्टा उल्टा बुन रहे हैं, उल्टी साइड से उल्टा, तो हम उल्टे तरफ से ही कलर लगाएंगे जैसे हमने इसमें लगाया है। ये देखिए, तो उल्टी साइड से कलर लगाकर हम सेम फिर बुनेंगे और इसकी, इस कलर की चार लाइनें बनाएंगे, ठीक है। तो पहले हम इस कलर को साथ में लगाते हैं। हाँ, इस कलर को चाहे आप बांध लीजिए दूसरे थ्रेड से, चाहे आगे आगे लाकर ऐसे इसको बाइंड कर लीजिए, ये भी अच्छा रहता है, निकलता नहीं है थ्रेड। तो ऐसे हम इसकी पूरी सिलाई इसी कलर से प्लेन उल्टी साइड से बनाएंगे। ये देखिए राजे, हमने कलर लगा लिया है। अब हम सेम जैसा बुनते आए हैं वैसा ही बुनेंगे। हमने चार फंदे, तीन फंदे उल्टे बुनने हैं जो बुन रहे हैं। जहां से हम नीचे से बुनते हैं सीधे फंदे में, वो नीचे से ही बुनेंगे ऐसे, और फिर सात फंदे उल्टे, तीन, चार, पाँच, छः और सात। उसके बाद हम ऐसे ही जैसे नीचे से बुनते हैं वैसे बुनेंगे। और हमने ये चार लाइनें बनानी है, एक, दो, तीन, चार। चार लाइनें बनाने के बाद हमने एक लाइन दूसरे कलर की, जो बेस कलर है, बेस, बेस डाला है, उसी कलर की एक और लाइन बनाएंगे।
मतलब दो सिलाइयाँ ऊपर और बनाएँगे तो एक लाइन और आएगी हमारी। तो हमने इतना बना के फिर गटाई डालनी है, तो कैसे डालनी है वो हम आपको इतना बनाकर चार लाइनें जे और एक जे, मतलब पाँच लाइनें बनाकर आपको दिखाएँगे। ये देखिए फ्रेंड, हमने क्या किया है, जो ये चार लाइनें बनाई है पिंक कलर की, दो चार, एक हमने और ऊपर लाइन बनाई है जो कि रॉन्ग साइड से स्टार्ट हुई थी लाइन, एक सिलाई, फिर दूसरी सिलाई उल्टी, फिर तीसरी सिलाई, तीन सिलाई हमने इस कलर की बनाई है। तो अब हमने क्या किया है, ट्वेंटी थ्री फंदे इधर रखे हैं, ट्वेंटी थ्री इधर, ऐसे आपने डिवाइड करना है। तो जो आपके ये ट्वेंटी थ्री फंदे हैं इनको सिंपल बुनना है आपने, जैसे बुन रहे थे। लेकिन अब हमने ये सीधी फली नहीं बुननी है, पूरी सिलाई उल्टी ही बनानी है। जो हम सीधी लाइन बुन रहे थे, सीधा फंदा बीच में से निकाल के उसको हम बंद कर देंगे, उल्टा बुन लेंगे ऐसे। तो ये हमारी उल्टी लाइन शुरू हो जाएगी ऐसे। तो हम जहाँ तक मार्क लगाया है वहाँ तक बुनेंगे। तो हमारे ये ट्वेंटी थ्री फंदे हैं जी, ट्वेंटी थ्री फंदे हैं। इनको एज it ऐसे ही बुनना है। आगे जो हमने मार्क लगाया है उस मार्क को हम इधर रखेंगे और जहाँ से लेके जहाँ तक हम दो दो का एक करेंगे। दो फंदों का एक किया, फिर दो फंदों का एक, जितने फंदे हैं दो का एक दो का एक करेंगे ऐसे अपनी तरफ उल्टे। ये देखिए दो का एक दो का एक, क्योंकि हमारे एटी फंदे हैं, ट्वेंटी थ्री उधर रखे हैं, ट्वेंटी थ्री उधर रखे हैं। ये देखिए दो का एक, फिर दो का एक, बीच वाले फंदों का हमने ऐसे किया है। तो हमारे इतने फंदे बचे हैं। अब जो मार्क आ गया है इस मार्क को हम इधर कर देंगे और बाकी फंदों को सिंपल पूरी सिलाई उल्टी बुनेंगे, इसमें कोई फंदा कम नहीं होगा।
ये देखिए ऐसे हमने सिलाई बुननी है। इसको हम अब नहीं रखेंगे, इसको हम काट देंगे जहां से और एक ही थ्रेड चलाएंगे। और रॉन्ग साइड जो है, उल्टी साइड, ये हमने पूरी उल्टी बुननी है, इसमें कोई फंदा भी कम नहीं या ज्यादा नहीं करना है। तो हम ऐसे ही पूरी सिलाई उल्टी बुनेंगे। ये देखिए उल्टी सिलाई हमने बना ली है। अब फिर राइट साइड में आ गए हैं। राइट साइड में फिर हमने 23 फंदे बुनने हैं जहां तक, तो हम पूरे उल्टे उल्टे फंदे बुन लेंगे। ये देखिए फ्रेंड, हमने पूरे 23 फंदे बुन लिए हैं। मार्क को हम इधर कर देंगे। अब आगे जो हमारे इतने फंदे बचे हैं, ये भी हम दो का एक दो का एक करेंगे। दो का एक, फिर दो का एक, फिर दो का एक, ऐसे। और लास्ट में ये एक बच रहा है, इसको ऐसे ही ले लेंगे। ठीक है, अगर एक बच गया है तो ऐसे ही ले लीजिए, कोई ये नहीं है कि हमने दो का ही एक करना है, एक बुन लिया है। अब हम इस मार्क को इधर ले आएंगे और बाकी के फंदे 23 जो हैं वो पूरे के पूरे ऐसे ही बुन देंगे। ये देखिए हमने बुना है और इतने फंदे बीच में बचे हैं, दो चार छः आठ नौ, नौ फंदे बीच में बचे हैं। अब हम आते हैं इसकी रॉन्ग साइड में। रॉन्ग साइड हम पूरी उल्टी ही बनाएंगे और जो मार्क हमने लगाया है वो हटा देंगे। ये देखिए इस मार्क को हम हटा देंगे, बाकी फंदे हम ऐसे ही बुन लेंगे।
थोड़ा ढीला हाथ रखना है, जहाँ पे टाइट नहीं करना है, तभी ग्रेस आएगी। ये नहीं कि टाइट टाइट बुन लीजिए आप, फिर कहेंगे टाइट हो गए हैं, ये भी उतार देना है। दोनों मार्क उतार दिए हैं और देखिए ढीले ढीले हमने ये लूज लूज बंद किए हैं। टाइट टाइट करेंगे तो ग्रेस नहीं आएगी और सॉक्स भी अच्छी नहीं लगती फिर टाइट में। थोड़ा सा हाथ को लूज रखिए और ये पूरी सिलाई ऐसे ही बनाइए। ये देखिए हमारी ये एक दो तीन लाइनें बन गई हैं और फंदे कम हुए गए हैं, मार्क हमने हटा दिए हैं। और अब हम इसको बाइंड करेंगे तो राइट साइड से ही बाइंड करेंगे और लूज हाथों से बंद करेंगे। तो दो का एक करेंगे पीछे को, ठीक है, जहां पे डालेंगे, फिर दो का एक करेंगे पीछे को, फिर फंदा इधर डालेंगे, फिर पीछे को, ऐसे। तो टाइट बंद नहीं करना है, प्लीज प्लीज राजे, आपने ठीक ठीक रखना है, ना लूज ना टाइट। ये देखिए इतनी सुंदर चेन बन के आती है, इसमें हम बताते हैं आपको, दिखाते हैं। ये देखिए कितनी सुंदर चेन बनी है। तो जो चेन सी बनानी है आपने, ये देखिए जहां हमने बाइंड किए थे वहां भी अगर टाइट बंद करेंगे तो मजा नहीं आएगा, थोड़ा सा स्टिच में। तो ऐसे आपने पीछे को बंद करना है। तो हम बंद बाइंड करके आपको दिखाते हैं, ठीक है। ये देखिए फ्रेंड, हमने बाइंड कर दिया है, पूरी चेन बनी है और ढीले ढीले बंद हुए हैं। और हमने ये थ्रेड रख लिया है सिलाई के लिए थोड़ा काट कर। अब हमने क्या करना है, हमने जहां से जहां तक सिलाई करनी है, पहले जे करेंगे फिर जे करेंगे। सिलाई आपने बिल्कुल ध्यान से करनी है, बराबर आनी चाहिए। हमने जहां चेन नहीं बनाई है तो हम उल्टे उल्टे फंदे ही उठाएंगे, जे वाले, जैसे जे होते हैं ना जे, यही लेके हम सिलाई करेंगे और पूरी लाइन से लाइन मिलाएंगे ऐसे। तो हम आपको सिलाई करके ही दिखाते हैं ऐसे। इसको सिलना है पूरे जोड़ करके, फिर आपने ये नीचे का, नीचे का भाग जे है, जे भी आपने बिल्कुल ज्वाइंट करके, जो ये लास्ट वाले पीस हैं, हम आ, पहले भी सिल चुके हैं ऐसी सॉक्स, तो वो आपने ऐसे सिलाई करनी है आपस में जहां तक, ठीक है। तो हम आपको सिलाई करके दिखाते हैं। ये देखिए ऐसे आपने सिलाई करनी है। इधर वाला पीस ये उल्टा लेना है, जो ये दिख रहा है ना जे, और उधर से जे, तो ऐसे आप सिलाई करते जाइए, जो कि आपस में ऐसे जुड़ेगी और ये दोनों लाइनें ऐसे दिखेंगी। ये देखिए फ्रेंड, हमने सिलाई कर दी है, साइडों की सिलाई भी कर दी है और नीचे की। तो हमने ऐसे सिलाई की है कि लाइनें आपस में, सॉरी, हमने ऐसी सिलाई की है कि लाइनें आपस में जुड़ जाएं, है ना। तो ऐसे सिलने के बाद इसकी शेप कुछ ऐसी आई है। अब हम इसको पैर में डाल के आपको दिखाते हैं। ये देखिए इसकी शेप <clears throat> कितनी सुंदर आई है। ये बनकर बहुत अच्छी लग रही है। आप, आप चाहें तो जहां कोई फ्लावर वगैरह भी लगा सकते हैं, साइड में कुछ लगा सकते हैं, ये जरूरी नहीं है। अगर सिंपल ही पहनना चाहते हैं तो जो हमने बोला था कि हमने दो दो को फंदों का एक किया है, उसकी ग्रेस देखिए कितनी अच्छी है। वो एक जाली की तरह, एक नेट की तरह दिख रहा है और बहुत सुंदर लग रहा है। और अगर आपको ये हमारा अच्छा लगा हो बनाना, ये देखिए ये इसके साथ का पीस है, हमने बनाया है। और अगर आपको अच्छा लगा हो तो हमें लाइक और सब्सक्राइब कर सकते हैं। उसको भी हम रेडी कर लेंगे, सिलाई कर लेंगे। ऐसे वीडियो लंबी हो जाती है, दो तो हम सिलेंगे नहीं एक साथ में। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है ये पोर्शन बनकर भी। और ये हमने चार और पांच नंबर वालों के लिए बनाया है। अगर आ, आपने इसी डिजाइन में बड़ा बनाना है, आपने 95 फंदे रखने हैं। उससे छोटा आठ नंबर और नौ नंबर के लिए 95 फंदे रखने हैं। छः और सात के लिए आपने 90 फंदे रखने हैं। हमने चार और पांच के लिए बनाया तो हमने 80 फंदे रखे हैं। जे टीनेजर को आ जाएगा, लड़कियों के लिए ये बेस्ट बनी है। जो कहते हैं कि हमने छोटा साइज में बनाना है, हमारी बेबी <clears throat> मांग रही है कि ऐसी सॉक्स चाहिए, ये उनके लिए है। तो अगर आपको अच्छा लगा हो हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.